हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर 143। ये आप लोगों की मैथ्स की वर्कशीट है class 3 के लिए और डेट है 29 दिसंबर 2020। आज हम इस वर्कशीट में स्केल का इस्तेमाल करना सीखेंगे बच्चों। और वर्कशीट स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए बच्चों, जिससे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। Let's start. आपने अब तक अपनी छोटी नापडंडी से बहुत सारी चीज़ें नापी, तो अभी तक आप लोगों को क्या किससे नापना सिखाया? नापडंडी से नापना सिखाया था। आप लोगों ने अपनी छोटी सी नापडंडी बनाई थी, उससे कई चीज़ें नापी थी, जैसे ये रही आपकी नापडंडी, है ना। आओ आज नापडंडी में नंबर लिखें। तो आज हमें क्या करना है, नंबर लिखने हैं अपनी नापडंडी में। आपने नापडंडी पर कहाँ तक नंबर लिखे हैं? शायद कुछ इस तरह लिखे होंगे। इस तरीके से लिखने हैं बच्चों। देखो 1, यहाँ 2, यहाँ 3, यहाँ 4, यहाँ 5, यहाँ 6, यहाँ 7, यहाँ 8, यहाँ 9 और यहाँ 10। सबसे पहले आपने जो नापडंडी बनाई थी उसके ऐसे ऐसे हिस्से कर लिए थे। अपने माता पिता की मदद लेकर, बड़े भाई बहन लोगों की मदद लेकर आपने इस तरीके से हिस्से कर लिए थे ना अपनी नापडंडी में, 10 हिस्से। 10 छोटे हिस्से करने के बाद आपने इधर नंबर लिख लेने हैं, ठीक है। इस तरीके से नंबर लिख लेने हैं और इसी तरीके से अपनी नापडंडी बना लेनी है। अब आप अपनी पेंसिल नापिए और बताइए कि पेंसिल कितनी लंबी है। अब देखो पेंसिल की लंबाई डैश छोटे हिस्से। मान लो आपकी पेंसिल की लंबाई 8 छोटे हिस्से हो गई, तो हमने यहाँ लिख दिया पेंसिल की लंबाई 8 छोटे हिस्से, ठीक है। जैसे आपने यहाँ पेंसिल रखी अपनी, मान लीजिए ये हो गई आपकी पेंसिल, आपने इधर तक अपनी पेंसिल रखी, ये देखिए। अब हमने 1 से शुरू किया और ये पेंसिल आपकी ख़त्म हुई 8 पर जाकर, तो कितने छोटे हिस्से हो गए आपकी पेंसिल के? 8 छोटे हिस्से हो गए ना, देखो। इसलिए हमने लिख दिया है 8 छोटे हिस्से, ठीक है बच्चों। तो पेंसिल की लंबाई यहाँ तक 8 छोटे हिस्से। क्या आपने कहीं और भी ऐसे हिस्से और नंबर लिखे हुए देखे हैं? जी हाँ, हमने देखे हैं। आपने देखे हैं ना बच्चों, स्केल में होते हैं ऐसे छोटे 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 छोटे, देखो हिस्से ही तो हैं ये, 1 हिस्सा, 2 हिस्सा, 3 हिस्सा, 4, 5, 6, ऐसे 15 तक हैं। आपके पास स्केल होता होगा बच्चों, इससे आप काफ़ी चीज़ें नाप भी सकते हैं। तो यहाँ पर ऐसे हिस्से मौजूद होते हैं स्केल पर। ये देखिए, आप स्केल को ध्यान से देखिए, स्केल पर 15 हिस्से हैं। 15 हिस्से का स्केल ज़्यादातर आपके पास होता है, इससे भी बड़े हिस्सों का स्केल आता है बच्चों, लेकिन आप लोगों के लिए 15 हिस्से का स्केल काफ़ी रहता है। देखिए 15 यहाँ पर हिस्से हो जाते हैं। स्केल ऐसे एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक की दूरी को 1 सेंटीमीटर कहते हैं। एक हिस्से से दूसरे हिस्से की दू-, दूरी को, यानी देखो बच्चों, ये यहाँ तक एक हि-, एक सेंटीमीटर हो गया, अब ये 2 सेंटीमीटर, ये 3 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर पढ़ा होगा ना आपने।
इनको हम हिस्से के साथ साथ सेंटीमीटर भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं बच्चों? सेंटीमीटर, ध्यान रखिएगा। अब कैसे सेंटीमीटर? देखो ये एक सेंटीमीटर हो गया, एक हिस्सा यानी एक सेंटीमीटर, दो हिस्सा यानी दो सेंटीमीटर, तीन हिस्सा यानी तीन सेंटीमीटर, चार हिस्सा चार सेंटीमीटर, ऐसे पंद्रह सेंटीमीटर का ये पूरा स्केल आ जाएगा आपका। समझ गए? ठीक है, एक सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, अब आप स्केल से अपनी उस पेंसिल को नापिए। हमने भी स्केल की मदद से एक पेंसिल को नापा है। अब बच्चों नाप डंडी की मदद से जिस जो भी पेंसिल आपने नापी थी उसी पेंसिल को आप स्केल की मदद से नापो। देखो नापा आपने, कितना आए? आठ आए ना। देखो ये पेंसिल आपने नापी और स्केल की मदद से नापी, ये पंद्रह सेंटीमीटर का स्केल है और आपने पेंसिल नापी। हमेशा बच्चों आप ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे नापना। यहाँ पर ज़ीरो यानी एक भी सेंटीमीटर नहीं है यहाँ पर, तो इधर से ही आप नापना शुरू करेंगे कोई भी चीज़ और जहाँ पर वो ख़त्म हो रही है उतने सेंटीमीटर आपका हो जाएगा। कितना हुआ? आठ सेंटीमीटर, है ना। ये छोटे छोटे हिस्से यानी सेंटीमीटर, एक छोटा हिस्सा, दो, तीन, चार, यहाँ आठ छोटे हिस्से बन रहे हैं इस पेंसिल के। आठ छोटे हिस्से यानी आठ सेंटीमीटर हो गया। समझ आया ना? चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। हमारी पेंसिल की लंबाई आठ सेंटीमीटर है, है ना बच्चों? अभी हमने नापा ऊपर। अपने घर में निम्नलिखित वस्तुओं की लंबाई स्केल की मदद से जानने की कोशिश करें। अब आपको अपने घर में जो भी चीज़ें हैं, कई चीज़ें यहाँ पर दे रखी हैं, इन चीज़ों को आपको अपनी स्केल की मदद से नापना है। स्केल आप सभी के घर में होगा ना बच्चों, इस तरीके का, उसी से आप नापेंगे। अब देखो पेंसिल हो गई, पेंसिल का नाप आया आठ सेंटीमीटर मान लीजिए, और स्कूल डायरी का नाप आपने नापना है और इधर लिखना है। मैंने अपने अंदाजे से लिख दिया है दस सेंटीमीटर। आप अपनी डायरी का नापेंगे बच्चों, अपनी स्कूल डायरी का नापेंगे और इधर लिखेंगे। ठीक है, गणित की किताब का नाप पंद्रह सेंटीमीटर, हाथ की सबसे बड़ी उंगली का नाप छः सेंटीमीटर। बच्चों आपकी हाथ की सबसे बड़ी उंगली का नाप कुछ और हो सकता है, मैंने यहाँ अंदाजे से लिख दिया है छः सेंटीमीटर, दस, आठ, पंद्रह। आपको अपनी चीज़ें नाप कर इधर लिखनी है। ठीक है बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं। क्या आपने मीटर के बारे में सुना है? देखो अभी हमने समझा सेंटीमीटर क्या होता है। सेंटीमीटर यानी जैसे हमने हिस्से पढ़े थे, एक हिस्से, दो हिस्से, तीन हिस्से, वैसे ही जैसे तीन हिस्से हो जाते हैं तो वो तीन सेंटीमीटर हो जाते हैं, ये हमने पढ़ लिया। स्केल में उनको सेंटीमीटर कहते हैं। लेकिन अब एक मीटर भी होता है, सेंटीमीटर के साथ साथ क्या होता है, एक मीटर भी होता है। ये मीटर क्या होता है बच्चों? आपकी मम्मी की साड़ी, घर के पर्दे जैसी लंबी चीज़ों को मीटर में नापा जाता है। छोटी चीज़ें को बच्चों देखो, जैसे छोटी चीज़ हो गई पेंसिल, गणित की किताब, इसको हम सेंटीमीटर में नाप लेंगे। लेकिन आपने कभी सोचा है जो बहुत ही ज़्यादा बड़ी चीज़ें होती हैं उन्हें तो हम सेंटीमीटर पे नहीं नाप सकते ना, वरना जैसे मम्मी की साड़ी हो गई, आपकी मम्मी साड़ी पहनती है ना, उस साड़ी को अगर आप अपने स्केल से नापने बैठेंगे तो कितना टाइम लगेगा। तो उसके लिए क्या होता है, मीटर होता है, मीटर से उसे नापते हैं। और आपको पता है बच्चों सौ सेंटीमीटर में एक मीटर होता है। जब सौ सेंटीमीटर इकट्ठे हो जाते हैं तो वो एक मीटर के बराबर होते हैं।
सौ सेंटीमीटर यानी अगर आप अपने स्केल को पंद्रह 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 कर करके सौ सेंटीमीटर के बराबर कर लेंगे तो वो एक मीटर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अंडरस्टैंड? अगर कुछ भी समझ नहीं आ रहा तो बच्चों कमेंट में लिख दीजिएगा। ठीक है, तो सौ सेंटीमीटर माने एक मीटर, सुना होगा ना आपने? तो हम क्या कह सकते हैं, सौ सेंटीमीटर में एक मीटर होता है। आप पंद्रह सेंटीमीटर वाले स्केल की मदद से एक मीटर की रेखा फर्श पर बनाइए। अब आपके पास पंद्रह सेंटीमीटर वाला स्केल है ना बच्चों, हमने यहाँ ये वाला स्केल पढ़ा था ना, इस स्केल में कितने सेंटीमीटर होते हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, कितने हो गए? पंद्रह सेंटीमीटर हो गए, है ना। तो उसी स्केल को आपको लेना है और उससे एक मीटर बनाना है। अब बच्चों इस काम को मुश्किल मत समझो, इस काम को मज़ेदार समझो, क्योंकि ये सच में मज़ेदार होने वाला है। आपको अपने फर्श पर पंद्रह सेंटीमीटर वाले स्केल से एक मीटर बनाना है। हमने क्या पढ़ा? सौ सेंटीमीटर माने एक मीटर। अब मान लो ये आपका हो गया एक स्केल पंद्रह सेंटीमीटर का, पंद्रह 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 ऐसे कर करके आपको सौ करना है। मान लो कि आपने अपने फर्श पर एक बार स्केल रखा, ठीक है, ये आपका पंद्रह सेंटीमीटर का पहला स्केल, ठीक है। फिर आपको सौ सेंटीमीटर तक बनाना है, तो कितनी बार ऐसे रखेंगे कि वो सौ सेंटीमीटर बन जाए। एक और बार स्केल रखेंगे, ये कितना हो जाएगा? थर्टी हो जाएगा, है ना। थर्टी, फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन, दो बार हमें फिफ्टीन जोड़ देना है, कितना हो जाएगा बच्चों? थर्टी, है ना। अब एक और बार आप स्केल रखेंगे, एक और बार जब आप स्केल रखेंगे तो फिर आपको पंद्रह को तीन बार जोड़ना है, थर्टी में फिफ्टीन प्लस करो, कितना हो जाएगा? फोर्टी फाइव, है ना। तो हम यहाँ फोर्टी फाइव लिखेंगे, ठीक है। लेकिन आपको कब तक करना है? जब तक ये सौ सेंटीमीटर ना आ जाए। तो एक और बार आप स्केल रखेंगे यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। अब सिक्सटी, फिर आप एक और बार स्केल रखेंगे क्योंकि हमें सौ तक लाना है, सेवेंटी फाइव, एक और बार रखेंगे नाइन्टी, ठीक है बच्चों, नाइन्टी हो गया ना इधर तक। अब जब आप एक और बार रखेंगे, आपको वो पूरा नहीं रखना, आपको वो सिर्फ दस सेंटीमीटर तक का रखना है, तो वो ये हो जाएगा सौ, हो जाएगा ना सौ, ठीक है। तो कितनी बार हमने रखा? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः बार पंद्रह सेंटीमीटर का स्केल पूरा रखना है और छः के बाद सातवां जो आप रखेंगे वो आपको सिर्फ दस सेंटीमीटर तक का रखना है, ठीक है। तो आप चौक की मदद से ये ऐसे सेंटीमीटर्स ड्रॉ करेंगे, ये आपको फर्श पर ड्रॉ करना है बच्चों, ठीक है। ऐसे पंद्रह पंद्रह जैसे मैंने लिखा है ना इधर, ऐसे पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर आपको कितनी बार लिख लेना है, ये आपको लिख लेना है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः बार, ठीक है। और सातवीं बार जब आप पंद्रह लिखने जाएंगे तो आपको पंद्रह नहीं लिखना, वो ओनली दस लिखना है, ठीक है। क्योंकि छः बार हमने पंद्रह सेंटीमीटर का स्केल रखा, फिर हमने दस सेंटीमीटर का स्केल रखना है, तभी हमारे सौ सेंटीमीटर बन पाएंगे बच्चों, ठीक है। तो पंद्रह सेंटीमीटर ऐसे एक डंडा खींचेंगे अपने फर्श पर, आपको क्या करना है, ऐसे चौक की मदद से, चौक होगा ना आपके घर पे, उसकी मदद से ऐसे पंद्रह, फिर पंद्रह, फिर पंद्रह, ऐसे ऐसे ड्रॉ करते जाना है जब तक छः बार ना आप ड्रॉ कर लें, ठीक है। फिर छः बार ड्रॉ कर लीजिए। छः बार ड्रॉ करने के बाद जो सातवीं बार आप ड्रॉ करेंगे तो उधर दस लिख देंगे, क्योंकि सातवीं बार हमने दस सेंटीमीटर का स्केल रखा रखा ना, ठीक है बच्चों। तो इसी तरीके से ये छोटी सी एक्टिविटी है, इसे आप अपने फर्श पर ट्राई करेंगे। आपको कॉपी में नहीं लिखना है इसे, आपको अपने फर्श पर इस छोटी सी प्यारी सी एक्टिविटी को ट्राई करना है, बहुत मज़ा आने वाला है इसे करने में, ठीक है बच्चों। इस तरीके से इस वाले क्वेश्चन को भी आपको करना है। तो यही थी आज की वर्कशीट, जिसमें हमने क्या जाना, जिसमें हमने जाना सेंटीमीटर और मीटर के बारे में, है ना। और एक और हमने चीज़ जानी इसमें, सेंटीमीटर के बारे में जाना और मीटर के बारे में जाना, और ये भी जाना कि हंड्रेड सेंटीमीटर में कितने मीटर होता है, एक मीटर होता है। और उसे अच्छी तरीके से समझने के लिए हमने एक्टिविटी की, फर्श पर छः बार हमने पंद्रह सेंटीमीटर का स्केल रखा और सातवीं बार दस सेंटीमीटर का रखा। के बच्चों, कुछ भी समझ नहीं आया तो कमेंट में ज़रूर पूछेगा और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिएगा, जिससे वो भी जल्दी से जल्दी वर्कशीट को पूरा कर सकें। Okay students, thank you, stay home, stay safe.